तो जो हमारा next lecture होगा उसमें हमें ट्राइग होगा भी almost आपकी यह unit है कम से कम time में सारी गवर हो जाएग तो next lecture आपका बहुत ज्यादा important exam के point of view से भी और आपकी knowledge के point of view से भी तो next जो lecture होगा हमारा उसमें हम बाती की जितनी हमारी वी spectroscopy बच गई है उसको हम discuss करेंगे पहेंगा अब आएगा तो यह आगा हमारा one glass water अब आपको पता है इस बेस्ट्रेंट जैसा कि हम पिछले lecture हों पड़ चुके हैं कि UV spectroscopy जो basically absorption spectroscopy हमारी है इसका दूसरा नाम हमने दिया थी इसको electronic spectroscopy भी बूलते हैं क्योंकि इसमें electronic transitions होते हैं तो जो हम absorption की बात करते हैं तो वहाँ पर हमारे UV के अंदर basically दो laws ऐसे हैं जो हमारे बहुत ही ज्यादा important है और उसी के basis पर जो हम UV या जो visible spectrum है हमारा वो उसी के उपर काम करता है ठीक है जिसके अंदर आते हमारा जो absorption होता है radiant energy का वो हमारा basically दो plus के उपर base है वो जो दो ला है आपके वो plus one में भी वैसे आठीक है आपके अला सब्सक्राइब यहां पर भी हम वो कर रहे हैं जिसको बोलते हम बीर्स ला और दूसरा है हमारा लेंबर्स ला ठीक है यह जो दोला है हमारे यह बहुत ही जाना इंपोर्टेंट है अगर आपको यूवी के अंदर absorption को समझना है तो इन दोनों लाज की definition से पहले हम इसको जो है example के दवारा समझते ही basically अब suppose कीजिए मैंने एक glass जो है पानी का लिया है निया ग्लास निया ग्लास पानीगा अब आएगा तो यह आएगा हमारा one glass water अब आपको पता है इस glass के अंदर pure water है और कुछ नहीं है लेकिन एक चीज़ आप बोलें साथ में यह glass में है मतला जब आप इसके उपर यूवी डालोगी तो यह जो glass है इसको cross करने के बाद यूवी हमारे किस अब inside क्या है हमारे water molecules है वह water molecules क्या करेंगे जो light हमने डाले उसको absorb करेंगे जितना light absorb होगी ठीक है बाकी को आगे क्या कर देंगे transfer करेंगे इसके आर पार जो है light हमारी निकल जाएगे लेकिन अगर मैं क्या करूं यहाँ पार है एक प्रकार से इसके अंदर थोड़ा color डाल देता हुं क्या डाल देता हूं सपोज कीजिए मैंने इसके इंदर कोई red color डाल दिया ठीक है फिलाल में पस red color है नहीं आप लेक कर लेजिए suppose कर लेजिए कि आपने इसके अंदर क्या जो color solution अपने डाला है basically अब वो इस glass of water को transparent नहीं रहने देगा वो इसके अंदर जो water molecules हैं के साथ कमाए नोगर कि basically इसके पूरे जो water का जो हमारा surface है या जो पूरा water है हमारा उसके अंदर फैल जाएगा तो जो light आएको इसको प्रोस नहीं कर पाएगा और absorption बढ़ जाएगा ठीक है तो इन ही क्योग पर basically जो हमारा क्या बेश हमता है बेर जो लेंबर्सला लेंबर्सला ने एक बात बता दी जी कि भई ये डिपेंड करता इसकी length कितनी है वो directly proportion होगा length की कि जितनी ज्यादा length होगी उतना ही ज्यादा क्या होगा light का absorption हुआ कैसे अब suppose कीजिए इसकी जगा मैंने क्यूबेट लिया होता है अब क्यूबेट क्या होता भी अगर आपने UV and visible spectrophotometer देखा हो तो आप एक चोटी सी ऐसे क्यूबेट शेप हमारी एक जैसे हैं एक स्लाइड सी हुथती है उसको क्यूबेट हो तो ने प्यूबेट होगा उसके अंदर हम क्या लेते हैं सेंपल लेते हैं फिर उसको जो हम UV photo meter के अंदर लगा के उसके अंदर हम उसकी absorbance चेक करते हैं तो वो डिपेंड करता है भी अब एक तो जो क्यूब लेंद है उच्छ समाल हो एक लार्जर हो तो जितना ज्यादा होगा लाइट को उत्मा जाड़ा ट्रेवल करके क्या जाना पड़ेगा उसका आरपार जाना पड़ेगा मतलब जो एब्जोर्बेंस है वो बेसिकली और किस इसके अपोंडिंगोडिंग और लेंबर जो हूंक रहो इसके उपर डिपेंड करती है लैंज पे और इन दोनों लॉस को एम बेजा जाता लिय्ष फिल्ग प्लत चाहांен होता मियूं थी locking ना ट्रीजर्ट स्व구나 दालों पहले हम करेंगे वियर्स ला उसके बाद उपढ़ेंगे हम लेंबर्स ला क्या कहता है वियर्स ला according to according to this ला amount of light absorbed amount of light absorbed is a proportional to यह इंपोर्टेट अभी कंसंट्रेशन प्रोपोर्शनल टू कंसंट्रेशन ओफ एब्जोर्बिंग इसके उपर टिपैने करेगी जो सोल्यूट हमने उसके लिया उसके एब्जोर्प्शन कैसे कैसे है जैसे इसी को मैं दोवारा से ले लूँ सब्कोज कीजिए हमने शुरुवात में जो कलर डाला वो पांच गराम हमने डाला उसके बाद प्रिमे ने कलर को दस गराम कर दिया अब आप सोच के देखिए पांच गराम के टाइम पे जितना ये लाइट को एब्जोर्प कर रहा था क्या दस गराम में उत्राएं करेगा नहीं क्यों क्यों क्योंकि अब उसके क्या बढ़ गिया है नंबर ओफ स्वालीट पार्टिकल बढ़ गहें हैं तो किसके प्रोपीर्शनल होगा कनसंट्रेशन ओफ एब्सपीं क्या धितना हूँ नंबर ओफ एब्सपीं क्या लिक सिकते हूँ में या पे नंबर ओफ एब्सपीं क्या चुआद एज मोलेगूल एब्जोर्ब सेम या फिर बोलचकते हमें इक्वल फ्रेक्शन आफ इंसीडेंट लाइट की हर एक मोलेकुल जो होगा वो इक्वल फ्रेक्शन जो हो एब्जोर्ब करेगा इंसीडेंट टे लाइट का इंड़ेंडेंट ओफ कनसेंट्रेशन independent of a concentration हमने वाँपे ये independent of concentration किसकी बात कर रहा है each particle की लेकिन यहांपर क्या बन रहा है proportional concentration of absorbing solution मतलब उसके number पर depend कर रहा है ना कि इस बात पर जितने amount of absorbed particle को ये absorb करेगा जैसे मालिया 100 particle है उसमें से अगर एक particle सबोज कि जिए 30% light को absorb करा तो बाकी के सारे particles भी क्या करेंगे 30% को absorb करेंगे तो इसको मैं basically कैलेशता हूँ A directly proportional to C और directly assign काने के लिए हम अब साइदर का इमज़ कर लेते हैं तो यहाँ पर हम थोड़ा सद हो है एक परकार से समझ़ड़ी की कोशिश कर सेते हैं Bars Lock इसके बाद हम इसके उपर आते हैं Lamber's Lock अब Lamber's Lock में क्या चीज़ा आते हैं Length की हमारी जो है नहीं बात जो है इसके अंदर आ जाती है तो क्या कहता है According to Lamber's Fraction of light absorbed कि कितनी light absorbed होगी Fraction of light absorbed by homogenous medium is independent of intensity of incident light intensity of incident light किसके उपर depend करेगा कि lights are उसकी intensity कितनी है कम है ज्यादा उसके उपर depend नहीं करेगा equally absorb होबा and each successive unit layer and each successive unit layer of medium absorbs equal fraction of light incident हरेग जो layer होई हरेग लेग क्या करेगी जितनी incident light को first layer ने माल लिया absorb किया है second layer उतना ही करेगी third layer उतना ही करेगी fourth layer उतना ही इस परकार से वो absorption जो है चलेगा तो इसको क्या बोलते हैं basically लेंबर्स ला अब इस दोनों लास फोगर में combine कर देता हूँ क्या कर तो इस दोनों लास फोगर में combine कर देता हूँ तो उसको basically क्या बोलतेंगे हमें बीयर्स लेंबर्स ला तो क्या करतेंगे by combination of these two लास वी गैंगे हमारे पास एक इक इक्वेशन आजा तीन दोनों लास को combine करने से लोगरिथम आई नोट अपोन आई इस इक्वल टू अपसाइलन सीयल और अपसाइलन सीयल को मैं क्या लिख सकता हूँ इस इक्वल टू एब्जोर्मेंस या फिर इसको मैं basically कैसे लिख सता हूँ अपसाइलन सीयल अब यहां पर आई नोट क्या आवे है हमारी intensity of incident light जो light हमने उसके उपर डाल ली है उसकी intensity कितनी है आई के अभी कि उसके बाद जो light है ट्रांस्मिट कितनी हुई है intensity of transmitted light c क्या था भी हमारा concentration of solution l क्या थे भी हमारी path length of a sample अब देखें भी absorption अगर इसको हम अटा लिए तो directly a c और l की इसको मैं कहले स्वाण हूँ a directly c a directly l दोनों को combine a directly c a directly के लिए हम फिर अब silent ले लेते हैं तो इस प्रकार से आभी तो length ये भी directly है तो l क्या हमारी path length of a sample अब silent क्या हमारा molar एब्जोर्ब्टिविटी जाकर इसको एक नाम और दिया दाता है वे molar extinction coefficient extinction coefficient क्या बोलते है इसको molar extinction coefficient ये क्या भी हमारा यहां पर absorbance मैं पहले की बता चुका हूँ क्यापि इसको एक नाम दिया दाता है वे optical density इसके range कित्मी उत्यवे लग बग जीरों से लिटर तो ये क्या था भी हमारा इसके बाद क्या थी हमारे लिमिटेशन कि भी बियर लेंबर्स जो ला है उसकी कुछ लिमिटेशन्स भी है कि बियर लेंबर्स ला जो भी वो फेल हो जाता है जब molecules किसके अंदर आ जाए इक्विलिवरियम के जाता है तो लेकर क्या लिक देंगे it fails well molecules are in equilibrium अब वहाँ पर कैसे फेल होता हुई देखिए कि आप में कर अधाए कि समय और दीचर में िच्पूमरेशन की किसके बात करें में कि इट्टो इनॉल टॉटॉमरेशन को मैं अपको शुण जादेता हूं कि अ कि पर लेकर्विक्ष ता हुए मैं पहले लिमेटेशन क्या है है लिए व्यार जयता है जो मोलेकुल्स है वो किसके अंदर होते हैं एक लिपर अब आते हैं किटो-ईल्डॉटोमेरिज्म के सिच्टोमेरिज्म के अंदर क्या है जैसा कि नाम सी पाँशे किटो-ईलॉड, किटो मतलब क्या होता हमारा जिसमें वहेक किटोन यानि की सी डबल गौंड हमारा ग्रूप और इनोल इन क्या होता हुए डबल बॉंड हो और साथ में कोल का मतलब क्या प्रस उपिसल ग्रूप हुमारा ओएच अब इसका एक सिंपल साइजम्पल लेता हुए मैं CS3 C double bond O CS3 यह हमारा सिंपलस्पी टोन अभी क्या वोजते हैं इसको अब अब टो न्झम के लिए कंडिशन कव्डियू एंदर करणार स्पार यह अधसे यहला ओंसुनल और नहीं है आंधासर इंदर आजू लंसके लिए Tobii और ना लेता हूं मैं क्योंकि इसाइड ये इल्फा है तो आलफा कार्पन के साथ जितनी एल्फा होता है ये वहारा दो थाइप का उता है वैसे तो चाहार टाइप ही हो सकती है लेकिन आपको ये बता हुआ एक तो 12 भाइग्रेशन होता ओर एक 13 माईग्रेशन होता है वैसे भी आजकल 15 और 17 माइगरेशन भी जो है पड़ाई सारे लगे हैं लेकिन मैं आपको यह दो ही माइगरेशन बता हुआ कर दो सिसके साइड भी थे स्सेक्व कहा चली जाएगी तो एक परकार से आगर जो अटेश्मेंट के साथ अब डिर्स की साथ हो गेजिंगे साथ ⅔ नृँबश्ण की साइड से जही सब तो फिर लिखते है पर नंनिक्ले बीं और सिउट की साइड से नंतर नेयस पड़ सो क प्राव्न होतर के साथ होगे नाइट्रोजन के साथ और नइट्रोजन की साइट से जब यह कमाइन करता हम इसको क्या लिखते हैं वह एन अच्क पर रोगते हम वन को माईगरेशन हों दुसरा क्या होता है 13 तोपार नेखें रही साइमाइन है आए खेर किया तो सइसे माईगर इसको कितो एलोल टोटो मैं इसे बिसिकली वही वो किसका एक्जाम्पल हमारा 1-3 माइडेशन का एक्जाम्पल है तो इसमें होगा वही बिसिकली एक जो एल्फा एडोजन है जिस कारवन के साथ है इसको 1 नाम देदेगी इसको 2 और यह ओक्षीजन क्या हमारा थड़ गए इस इसको मैं इसे लिख सेकता हूं भी CS3 को CS2HC double bond को CS3 oxygen more electron negative इसको मैं आपर जो है आप पता है oxygen more electron negative electron के लेके चाहिए इसके उपर क्या अगा डाल नेगिटी चाहिए अब यहां से क्या लिए होगा H positive यह bond क्या कर जाएगा यहां पर C अब positive को क्या चाहिए अभी 2 electron अब इसने इस वाड़े electron ले रखें तो यहां पर टाइगिटी होए तो इसके पास ही आ जाएगा तो जब यह equilibrium में जाएगे तो क्या हुआ हमारा CS2 अब यह bond करने से क्या आगा double bond यहां पर क्या है C O H CS3 अब देखिए आप फे 123 तो migration कहा से होगा 1 से लेकर 3rd में migration आ तो इसको क्या और पाइगे 6 पर हमारा D तो तो यहां पक्रित क्या वति है भी अब इस तरफ हमारा कि भो क्या है क्या है i-do और यह सबी तो आगे नहीं पर यहां पर क्या अग्या डमूर्ट भी आ गया है तो कि यह लेक्षर में हम इसको डिस्क्स कर लें फिलाल एक्जाम के point of view से आपको क्या समझ रहा है कि जब यह equilibrium नहीं होंगे तो हम किसको स्टर्ड और बे नहीं कर पाएंगे यह लेंबर्स लाको क्योंभी कंसेंट्रेशन जो है एक परकार से equilibrium में चले गए है तो यह क्या है हमारी इसकी फर्स्ट लिमिटेशन थी भी I think आपको समझ में आगा है वापी कि नहीं टो टो में जब सेकिंड क्या है है तो लूट एड शूवेंट मोलेकूल्स बाइग कंभाईनी फोरं एसोशी एंडिड पुलेकूल्स कि वह कई बार क्या होता है ही जो सोल्वेंट लेते ही है वह सूल्वेंट के साथ ग्याट करके को एक नहा कंपाउड बना जिता है अब नहीं होगी क्योंकि सोल्वेंट लुका बना दिया है परकाल से एक associated molecule यादी solvent के साथ रियाट करके कोई एक नया जोंड प्रोटक बना दिया है, ठीक है, थार्ड, तिस्री प्रोब्लम कब आती है, जब हम किसी molecule substance को heat करते हैं, तो उस टेंट पे क्या हो जाएगा हमके बीच में equilibrium set up हो जाएगा, तो वहें, thermal equilibrium equilibrium is set up between ground and lower yellow line excited state, कैसे भी, अब सपोर्ज कीजिए, यह है हमारा ground level और यह हमारा है excited level, ठीक है, लेकिन कई बार क्या होता है बेगी, किसी molecule जो excited level है, कही बार उसका level lower में हो जाता है, तो जब यहां से यहां पर electron transition होगा, अब कोना था transition हमारा, यहां से यहां एब्जोर्बेंस अभी मिलने वाली थी, जब molecule या जो electron हो यहां से यहां transition जा रहा है तब, लेकिन अब equilibrium set up होगा, भी low के उपर नहीं, तो आमें basically जो है उसके लिए, जो exact value है, वो हमें पराफ़त नहीं हो पाती है, क्योंकि जो ground level है, और जो low light excited level है, इंके बीच में कहें बहुत कम है, तो equilibrium set up होने सिकार हो, उसके absorption को अच्छी तरह से, जो है, study नहीं कर पाती है, ठीक है, और लास्ट आता हमारा, by fluorescent compounds, changed by irradiation compound, कई बार क्या होता है, जो fluorescent compound होते हैं, उसको इर्रेडियेशन compound होते हैं, उसको इर्रेडियेशन compound होते हैं, रिप्लेस कर देता है, तो basically हमने चेक कर नहीं, इसके absorption, लेकिन हम हमें उसको रिप्लेस कर दिया, इर्रेडियेटिड compound होते हैं, तो अब उसकी भी absorbance को क्या नहीं कर पाएंगे, बिलसे से study नहीं कर पाएंगे, clear हैं, तो यह क्या होते हैं, इसकी limitation होते हैं, उसके बाद क्या था हमारा आस्टा, molar absorptivity, क्या था हमारा molar absorptivity एक परकार से, molar absorptivity, यह क्या है, एक परकार की property है, जो हम use करते हैं, इसको study करने के लिए, जो electronic transition जा रहे हैं, जैसे, ground से excited में जो जा रहा है, इसकी एक परकार से property को क्या बहुते हैं, उसकी molar absorptivity, कि उसने कितना जो है, एक परकार से absorption किया है, तो कहले हैं, इसको एक परकार से, it is the property of molecules undergoing electronic transitions, ठीक है, एक परकार की property वे, जिसमें हम इसको study करते हैं, electronic transition को, उस property को basically हम क्या बहुते हैं, molar absorptivity, अब जो magnitude है, molar absorptivity का, मतलब कितनी absorptivity होगी, वो हमारा दो factor के उपर depend करता है, तो कहले कि हमें, magnitude of molar absorptivity depends upon two factors, इतने factor पर depend करता है, इसको लिए मारा दो factor के उपर, सबसे पहला कि वे, कि इतनी probability है transition की, probability of transition, ठीक है, क्योंकि वही, suppose कि जो transition हुई नहीं, जो electron था, वो ground level से, excited level पे गया ही नहीं, तो क्या नहीं कर पाएगा, absorption नहीं कर पाएगा, तो probability कितनी है transition जाने की, उसके उपर क्या depend करती है, उसकी absorptivity की वो कितना absorb कर पाएगा, और दूसरा depend करता है हमारा, size of absorbing system, जो system अमने लिया, उसमें absorbing system का size जो कितना है, उसको basically क्या बोलते हैं, इसको यह गोल सकते हैं, size of chromophore, जो chromophore अमने लिया है, उसका size कितना है, ठीक ह अगर हम एक average देखें भई, कि इसके लिए जो molar absorptivity होती है, compounds कि, वो कितनी से कितनी होती है, तो इसके रिए जोके भी 0 से लेकर 10 की power 6 कर, अगर कोई molecule less than, अब इसका अगर मैं मिट ले लू, तो मिट कितना जाए 10 की power 3 absorb करता है, तो उसको क्या बोल देते हैं, low intensity absorptivity, क्या ब intensity absorptivity, और अगर कोई molecule greater than 10 की 4 पे absorb करता है, तो उसको क्या बोल देंगे, high intensity absorptivity, clear है, तो अगर less than 10 की 3 है, तो उसको low intensity के अदर count कर लेगे, greater than 10 की 4 है, तो उसको count कर लेगे, high intensity absorption के अदर, उसके बाद आता हमारा, कई बार पूच ले दाता है, इस पेस सब, कि अगर किसी compound के transition forbidden है, तो उसके लिए जो हमारा इसकी range क्या होती है, अब यह forbidden transition क्या होता है, यह हमारा next lecture में आयो, और आपको बता हुआ, तो यहां पर हम सिर्ट range देख लेते हैं, range of forbidden transition, तो जो range होती है भी forbidden transition की, वो होती है, यह हमारी approximately 0 to 10 to power 3, यह कैसे list में 0 to 1000, अब 10 to power 3 से निचे वाल क्या था, low intensity absorptive, तो basically जो forbidden transitions होंगे, वो basically किसके अंदर लाई करेंगे, low intensity वालों के अंदर लाई करेंगे, clear है, उसके बाद अब count कर लेते हैं, इसकी unit, अब units क्या होती है, हमें पता है, इसके बढ़र है, हमारा absorbance basically, अब silent CL, अब molar absorptivity की unit निकाल लिए, अब silent को क्या लिए हमें, इसको इस सेट लिए हूँ, A upon C into L, अब C क्या हमारी concentration, अब L L L, तो इसको क्या लिए हूँ, A upon, अब concentration क्या होती है, number of moles of solute, dissolved per liter of solution, तो मैं इसको क्या लिए हूँ, अब A, mole per liter, multiply by length को किसे में लिए हूँ, मैं basically length लिए लिएता हूँ, अब area upon, अब लिए है, इसको अ mole upon thousand centimeter cube into length, मैं लिए हूँ, एक पावर हमारी का हूँ, cancel, तो यूद पर चले जाए है, अबारा, एक परकार से इसको मैं क्या लिए हूँ, A into thousand liter square, या एक परकार से L square लिए हूँ, हमें इसको, upon मैं, mole, length care unit में मैं इसको लिए है, ठीक है, तो इस परकार से हम इसको measure कर सकते है तो अगर हम लिखेंगे, तो अब asylum को मैं कैसे लिखता हूँ, thousand centimeter square per mole, या पर मैं क्या लिखता हूँ, area per mole, तो यह हमारी किसी के लिए क्या हूँ, इसकी unit हो, clear है, तो इस परकार से आप क्या निकाल सकते हूँ, इसकी unit, हाँ, एक और important बात है, I think कि अब हमारा यह जो lecture है, अ तो जो हमारा next lecture होगा, उसमें मैं ट्राइब करूँगा भी, almost आपकी यह unit है, कम से कम टाइम में सारी गवर हो जाए, तो next lecture आपका बहुत ज्यादा important, exam के point of view से भी, और आपकी knowledge के point of view से भी, तो next lecture होगा हमारा, उसमें हम बाती की जितनी हमारी, इसक्ट्रोस्कोपी बच ही है, उसको हम discuss करेंगे, तो next lecture के लिए आप बने रहे हैं हमारे साथ, अगर आपने चैनल को subscribe नहीं किया है, तो कर लें, अगर आपको वीडियोज अच्छे लग रहे हैं, तो दूसरे students के साथ भी इसको share करें, जैसा कि हमारा motto है, education for all, तो इन वीडियोज को उन students तक भी प ज्यादा दूर है, खिक है, या किसी भी reason से जो पढ़ाई नहीं कर पाए, at least उनको भी इस जो lectures का है, वो उनको benefit मिल्स के, तो इसलिए वीडियोज को दूसरों के साथ भी share ज़रूर करें, और आने वाले lectures की notification के लिए सब्सक्राइब कर लें, और आपको वीडियोज कैसे ल झाले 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 झाल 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 झाल